कि नमस्कार किसान भाइओ आपका स्वागत है ग्लोबल मैक्स फार्मिंग की यूट्यूब चैनल पे आज की वीडियो जी फारम पे यूज होने वाले एक टूल के बारे में वीडियो शुरू होने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करें वाइच चैनल को सब्सक्राइब करें किसान भाइओ वीडियो के अंदर जो आपको दिखाई दे रही है पाइप यह अपने फिक फारम पे साफ सफाई के लिए यूज होने वाड़ा एक टूल है तो इसके बहुत शांदार रजल्ट रहे किसान भाइओ हमें चार-पांच साल हो गए हैं पिक फारम करते पो नहीं निकालती है तो यह पिछले एक साल के अंदर जो हमने पाइपेचिंट की है वह पाइपे हैं तो पिछले छै मैंने पहले हमने यह पैप मगवाई थी मिलेनियम इक्यूमेंट और मिलेनियम लाइव स्टॉप जो अपने दिल्ली के अंदर कमल भी है उनसे तो इस पाइप का ये फाइदा है ये एक हपी की मोटर पे जो समर्शिपल बोर है सिधी पाइप लगके नोजल लगती है और बिल्कुल आपको कंप्रेसर जितना प्रेशर देती है साफ सफाई के अंदर बहुत बड़ी है खर्चा कम एक तो देखो आप फारम पे कंप्रेसर इंस्ट्रॉल करोगे तो कंप्रेसर के भी 20-25 जार रुपे लग जाते है साथ में बिल आपका ज़्यादा आएगा क्योंकि कंप्रेसर के लिए भी पहले पाणी कठा करना पड़ेग पहले आप अपने स्मर्सिफल मोटर चलाओगे फिर कोई होद बनाओगे उसका खर्चा लग से फिर जाके आपका कंप्रेसर चलेगा तीन एच्पी की मोटर से उससे कम चलेगा नहीं और यह एक एच्पी में उतना काम कर रहा है लाइट की भी बचत बहुत शानदा टूल आप इसको यूज़ कर सकते हो कम से कम इसकी लाइफ भी काफी बढ़िया लग रही है क्योंकि छै मीने तो हमें हो गई यूज़ करते तो अभी तक तो कटने फटने का कोई सवाल नहीं है पाइप के अंदर वैसी की वैसी लग रही है और मान के चलो यह एक साल भी निकालगी तो एक साल के अंदर अपना जितना खर्चा हो रहा था पाइपों का उतने में यह पाइप चल जाएगी और कंप्रेसर के पैसे और बचेंगे लाइट का बिल यह सारी चीज़े हैं और जो पाइप यह बेजते हैं उनका नंबर स्क्रीन पर दिया गया है इच्छुग भाई उस नंबर पर कॉल करके उनसे बात कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद